अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Ashma's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं एक यम्मी सा dessert bread pudding. तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप दूध लिया है, यानी वन एंड हाफ कप दूध लिया है और दूध हमने यहाँ पका हुआ लिया है। दस ब्रेड के स्लाइस लिए हैं और इनकी किनारों को कट कर लिया है। सौ ग्राम के करीब हमने यहाँ पाउडर चीनी ली है और दो अंडे लिए हैं। पाँच टेबल स्पून नॉर्मल चीनी ली है और दो टेबल स्पून लेंगे हम यहाँ बटर। बटर को हम मेल्ट करके डालेंगे और one four teaspoon vanilla essence लेंगे और वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर लेंगे। तो सबसे पहले हम ब्रेड को छोटे छोटे पीस करके इसे अच्छी तरह पीस लेते हैं। तो यहाँ ब्रेड के हम छोटे छोटे पीस करेंगे और इसे एक जार में डालते जाएंगे। ये जार में हमने अभी चीनी पीसी थी, इसी में हम इसे ब्रेड को भी पीस लेंगे। तो यहाँ हमने पांच ब्रेड के स्लाइस को छोटे छोटे पीस करके डाल दिया है। अब इसे हम पीस लेते हैं। तो हमने यहाँ ये ब्रेड को पीस लिया है और इस तरह हम सारी ब्रेड को पीस लेंगे। तो यहाँ हमने ये सारी ब्रेड को पीस लिया है। तो अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसमें डालेंगे ये अंडे और अंडों को अच्छी तरह फेंट लेंगे। तो यहाँ हमने अंडे को अच्छी तरह फेंट लिया है और बटर को मेल्ट कर लिया है। ये बटर डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। चीनी डाल देंगे, ये भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ चीनी को भी अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब डाल देंगे हम इसमें ये वनीला एसेंस, इलायची पाउडर और डेढ़ कप हमने यहाँ दूध लिया है, तो ये डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद में अब डालेंगे हम ये ब्रेड का चूरा और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमने ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब रख देंगे हम इसे एक तरफ और ये हमने जो चीनी ली है अब इसे करेंगे हम कैरमलाइज। तो अब यहाँ पर हम चीनी को कैरमलाइज करेंगे और एक मोल्ड भी ले लेंगे। मोल्ड में हमने यहाँ ग्रीस नहीं किया है, इसे हम विदाउट ग्रीस ही लेंगे। ये चीनी डाल देंगे और गैस के फ्लेम को हम यहाँ बिल्कुल मद्दा रखेंगे और मध्य फ्लेम पर रखकर ये हम इसे अच्छी तरह मेल्ट कर लेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि चीनी ये मेल्ट होना शुरू हो गई है और गैस के फ्लेम को हमने यहाँ मद्दा ही रखा है और लगातार हम इसे चलाते रहे हैं। तो यहाँ चीनी को हमें इतना मेल्ट करना है कि ये बिल्कुल पानी की तरह हो जाए। तो यहाँ हमने चीनी में पानी बिल्कुल नहीं डाला है और आप यहाँ देख सकते हैं कि चीनी अच्छी तरह मेल्ट होना शुरू हो गई।
तो यहाँ गैस की फ्लेम को हमने मद्दा ही रखा है और मध्य फ्लेम पर रखकर ही हम इसे अच्छी तरह पका रहे हैं। चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो गई है, आप यहाँ देख सकते हैं। थोड़ा सा हम इसे और पका लेंगे और आप यहाँ देख सकते हैं कि ये पानी की तरह पतली हो गई है और जैसा कलर हमें चाहिए वैसा कलर भी हो गया है। अब यहाँ कर देंगे हम गैस को बंद और इसे डाल देंगे हम फौरन मोल्ड में। अगर हम चीनी को अब हम डाल देते हैं इस मोल्ड में। तो हमने ये चीनी डाली और चीनी डालने के बाद में ये मोल्ड बहुत गर्म हो गया। तो आप किसी भी नैपकिन से इसे पकड़ें और इस तरह फैला दें चारों तरफ और थोड़ी देर हम इसे ठंडा होने देंगे। तो चीनी यहाँ थोड़ी सी ठंडी हो गई है और ठंडी के साथ साथ ये अच्छी तरह जम भी गई है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए ये चीनी बिल्कुल नहीं गिर रही है, इसका मतलब ये चीनी अच्छी तरह जम गई है। अब डाल देंगे हम इसमें तैयार किया हुआ मिक्सचर। तो ये सारा मिक्सचर हम इसमें डाल देंगे। हल्का से इसे टैप करेंगे और इसके ऊपर लगा देंगे ये एल्युमिनियम फॉइल। एक्स्ट्रा है उसे हम काट देंगे। तो हमने इसे एल्युमिनियम फॉइल से रैप कर दिया है। अब हम इसमें एक दो इस तरह होल कर देंगे और अब रख देते हैं हम इसे स्टीम होने के लिए। एक बर्तन में हमने यहाँ तीन से चार गिलास पानी को गर्म कर लिया है और एक स्टैंड भी रख दिया है। अब रख देंगे हम इस पर ये मोल्ड और अब इसे हम ढाँक देंगे और ढाँक कर पच्चीस से तीस मिनट हम इसे स्टीम होने देंगे। गैस के फ्लेम को हम बिल्कुल मद्दा कर देंगे और बीच में हम इसे एक दो बार देख भी लेंगे। अगर पानी खत्म होता है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दें। तो यहाँ पुडिंग को स्टीम होते हुए पूरे तीस मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो हमने यहाँ इसमें जितना पानी रखा था उसमें से ये आधा पानी बचा है। तो चेक करने के लिए हमने यहाँ जो होल किए हुए थे इसी में हम ये एक नाइफ को डालेंगे। इस तरह नाइफ अगर क्लीन आता है तो आप यहाँ समझिए कि पुडिंग अच्छी तरह स्टीम हो गई है। तो नाइफ यहाँ ये क्लीन आ गया है, मतलब ये पुडिंग अच्छी तरह स्टीम हो गई है। अब यहाँ कर देंगे हम गैस को बंद और थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर हम इसे निकाल लेंगे। तो नाइफ यहाँ पर अच्छी क्लीन आई है। अब यहाँ पर हम एक होल पर इस तरह नाइफ को लगाएंगे, ये कवर को थोड़ा सा हटा देंगे। ये देखिए, तो हम यहाँ पर भी इसे देख लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये नाइफ यहाँ पर भी क्लीन आई है, इसका मतलब ये पुडिंग अच्छी तरह स्टीम हो गई है। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो पुडिंग को हमने ठंडा कर लिया है। अब इसे एक नाइफ से हम चारों तरफ से इस तरह लूज कर लेंगे और यहाँ पर अब हम एक प्लेट को इस तरह उल्टा रखेंगे और इस तरह इसे हम पलट देंगे। ये माशाअल्लाह बहुत ही प्यारा ये bread pudding बनकर तैयार है, आप यहाँ देख सकते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा कट करके भी दिखा देते हैं।
तो लीजिए, बहुत ही मज़ेदार सा ये bread pudding बनकर तैयार है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली रेसिपी के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।